तो आप करना चाहते हैं आपके फेस्बुक पोस्ट और साथे साथ चैट को स्टोर वो भी बिना किसे आपका यूज किये तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत असान तरीके से बताया जाएगा कि आपके जितने भी फेस्बुक पे आपने जितने भी आज़ टक पोस्ट किये हैं साथे साथ आपने जितने लोगों से आपके चैट हुई है वो सभी कैसे स्टोर की जाती है यहां पर बताया जाएगा और आपको अगर यह जानना है तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा रेखना बड़ेगा से होते हैं तो इसलिए ऐसे कोई भी आप से करती ना हो इसलिए जो मैं बताऊंगी आप वहीं स्टेप फॉलो करिएगा आप बहुत ही आसान तरीके से इसको सेव करवाओगे लेकिन उससे बहले आप करिए एक काम चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को करिए होने वाली है बहुत ही खास अब वीडियो को भी ना दरीकिये मैं करती हूँ स्टार्ट तो देखिए करना क्या है तो सबसे पहले आपके मोबैल में होना जुरूरी है फायरफोक्स ब्राउजर अगर यह आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाएए और उसको डाउनलोड करिए और उसके बाद इसको करिए उपन इसको उपन करने के बाद आपकी जो फेसबुक आइडी है इस फेसबुक आइडी में आपका इमेल से बनी है या फिर जो भी जिससे भी बनी है आप इसको कर दीजे लॉग इसके बाद की स्टेप है ऐसी है कि आप यह त्री लाइन जो दिख रही है यहाँ पर जाएए और यहां से स्क्रोल डाउन करिए और जाएए सेटिंग पर सेटिंग को ओपन करते ही नीचे आएए स्क्रोल डाउन यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा देखिए डाउनलोड यूर इंफॉरमेशन इस पर क्लिक अब इस पर जैसे आप क्लिक करते तो यह सब आपके सामने ऑप्शन्स आ जाएंगे देखिए इतने सारे ऑप्शन्स आ कैंसल भी कर सकते हैं डिस सेलेक्ट कर दीजिए और पूरा करना है तो फिर पूरा भी हो जाएगा यह देखिए अब देखिए मैं क्या करूंगी इसे पर जाते हैं मैं करती हूँ अभी सब को डिस सेलेक्ट और इसके बाद मुझे जो चाहिए मैं उसी को करूंगी स्टोर ज जैसे नीजे आई है यहां पर आपको दी गई है डेट आपको कौन से लेकर कहां तक चाहिए उसके बाद फॉर्मेट फॉर्मेट आप जो भी सेलेक्ट करेंगे तो HTML फॉर्मेटे सेलेक्ट करेंगा और मेडिया कॉलिटी यह पर डिपेंड हाई या लो बेटर रहेगा आप हाई करें इसके बाद देखिए मैंने सब पहले ही मैंने रिक्वेस्ट कर दीती कॉपी तो यहां पर आपको यह दिख रही है अभी जब यह कॉपी आपको अवेलेबल हो जाएगी तब नेक्स टेप क्या क कॉ decisions करने तो फवेलेबल है और प्रेजे दिखने आपके प्रोफाइल में जाना है नोटिफिकिश्ट पर देखना है यहां पर देखेंआपको मैसेज मिल जाएगा कि आपकी जो फाइले वह रिडी हो छिक ए तो यहां से आपको करने इसको लाविव यहां उसको गिवारें के पास फुल डेटा होना चाहिए डेटा बीच में कट नहीं होना चाहिए इसको ओपन करते हैं तो जब ही आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर पूचा जाएगा वापस पासवर्ट तो मेरा उस समय यह डाउनलोड नहीं हुआ था इसलिए यह मुझे दुबारा आया है डाउनलोड अगें तो मैं इसको डाउनलोड करते हूं एक मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड तो मैं यहाँ पर बताना चाहूं कि जब ही आपके आप यहाँदि तूबी कर सकते हैं कापी तो हो रही है मेरे माजआ दूनलोड उसके बारके प्रोसेस में मुझे जो मेरी चैटी फेस्बुक वाली यह आ चुकी है तो मुझे उस पर सेलेक्ट करना है उसको मैं सेलेक्ट करूंगी जैसे हर मुबाल में इसकी जरूरत नहीं होते है कोई मोबाल एक्स्ट्रैक्ट कर लेता है बुरा डेटा अगर नहीं होता हो तो ही आप इस अप्लिकेशन का यूज करेगा वरना कोई जुरूरत है लिए क्योंकि आप डाउनलोड करने के बाद डेटा को एक्स्ट्रैक कर लीजिए वह हो जाता है इसको देखिए यहां से आप जो भी फाइल से मेसेज़े से इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए और आप इसको एक्सेस कर सकते हैं जिनके जिनके चैट मु कर सकते हो और अगर नहीं होती है तो ही आप आर यार नाम का जो अप्लिकेशन है उसको से उकरिएगा और उसके बाद वह आप उसको एक्सेस कर सकते हैं अन्यता उसकी जरूरत है नहीं क्योंकि आशकर वैसे भी मुबाल बहुत एडवांस आ चुके है तो यह सारी जिदे आ करी मैंने आपको दी है वह अच्छे से समझ में आई है और अगर आपको फिर भी दिक्कत आती है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में आपके जो भी क्यूरीज है वो जरूर टाइप करें मैं कोशिश करूंगी कि आपकी प्रॉब्लम को स्वाल कर सकूँ जतने जल्दी हो से क जल्दी हमारा एक टेलिग्राम गुरूप भी है इस टेलिग्राम गुरूप के लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोंगी आपको जरूर जोइन करिए और तीज बहुत मेंने से मैंने वीडियो बनाई है आप हमारे चैनल को सब्स्राइब करिए और वी सुमाइब